नमस्कार। आज मैं बहुत सी ज़रूरी बातें करने के लिए यहाँ आया हूँ। हमने काफ़ी काफ़ी कुछ महीने हो गए हैं, महीने तकरीबन साल हो गया है, जो हमने आपको व्हाट्सएप नंबर बाबा जी का दिया है, जिस पे हमने आपको बोला है कि आप अपना क्वेश्चंस, अगर आपको कोई भी प्रश्न पूछना है तो आप उसको अपना प्रश्न लिख के वहाँ पे भेज सकते हैं। तो बहुत से महीनों से, सालों से हम देख रहे हैं कि बाबा जी को रेगुलर आप ही में से बहुत से लोगों के मैसेज आ रहे हैं, जैसे कि गुड मॉर्निंग बाबा जी, सुप्रभात, विजय वत्स जी नमो नमः। तो इस तरह के बाबा जी के पास रोज़ के बहुत से मैसेज आ रहे हैं। अगर हम उनका व्हाट्सएप मैसेज देखें तो उनका व्हाट्सएप देखें तो उनका व्हाट्सएप इन चीज़ों से भरा पड़ा है। तो पहले तो मैं आपको एक बात, एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो भी लोग बाबा जी को रेगुलर मैसेज कर रहे हैं, सुबह की मॉर्निंग, इवनिंग, कुछ खा रहे हैं तो वो भेज रहे हैं, बाबा जी ये खा रहे हैं हम, या ये खा लो, तो इन चीज़ों का कोई अर्थ नहीं है। और अगर आप देखें तो इन चीज़ों से बाबा जी को बहुत सी परेशानी हो रही है। आप खुद सोचें कि रेगुलर मैसेज उनको, अगर आपने कोई, अगर आपने कोई उनको पूछना है तो आप अपने घर पे ही आ, कर सकते हैं, तो उनके पास अगर पहुंचना होगा तो पहुंच जाएगा। आपको रोज़ रोज़ उनको व्हाट्सएप मैसेज में गुड मॉर्निंग ये विश करने की ज़रूरत नहीं है। उसका क्या है कि कुछ लोग जो असल में अपना क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं उनके क्वेश्चंस रह ही जाते हैं, वो रीड ही नहीं होते, और बाबा जी पूरा दिन उनको, उनका इतना टाइम वेस्ट हो रहा है इन चीज़ों से कि वो उसको डिलीट करने में उन्होंने तो ऐसा लग रहा है कि हमने तो एक सफाई अभियान छेड़ दी, छेड़ दिया है। रोज़ हमें कम से कम तीन चार सौ मैसेज इसी चीज़ का आ जाता है कि ये गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, ये खा लो, ये खा लो, ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, रात्रि की चाय, दिन की चाय, ये यही मतलब चल रहा है। तो आप इसको, ये जो व्हाट्सएप आपको दिया गया है ये सिर्फ और सिर्फ प्रश्न के लिए दिया गया था, इन चीज़ों का कोई भी अर्थ नहीं है। और आपको अच्छे से पता है कि बाबा जी तो कुछ खाते भी नहीं है, तो इस तरह के व्यर्थहीन मैसेज भेजने का कोई मतलब नहीं है।
ऊपर से मतलब इतने आप इसको एक एक तरह से आप इसको एक काम ना बनाइए कि हमने सुबह उठना है तो एक मैसेज करना है। इस मैसेज का कोई भी फ़ायदा नहीं है। अगर आपका कोई प्रश्न है, कोई जेन्युइन प्रश्न है तो आप पूछिए, अगर है तो। अगर नहीं है तो आपको कोई उस नंबर पे मैसेज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे किसी और का जो बहुत इम्पोर्टेंट प्रश्न है वो भी छूट जाता है। और ऊपर से हम कितनी देर से आपको ये बोल रहे हैं, मैंने भी बहुत सी वीडियो बनाई है, बाबा जी ने भी बोला है कि ये बहुत हमारा टाइम कीमती है, हमारा भी टाइम बहुत कीमती है, आपका भी टाइम बहुत कीमती है। तो आप इन चीज़ों से बाबा जी का टाइम भी मत वेस्ट कीजिए और इससे आपका भी, आपको नहीं पता आपका भी टाइम इससे बहुत वेस्ट हो रहा है। तो आपसे मैं हाथ जोड़ के एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप इस तरह के मैसेज रोज़ मत भेजा कीजिए। अगर ऐसा ही हमें, हम कुछ दिन और इस चीज़ को देखेंगे, अगर इस तरह से हमें मैसेज आने बंद ना हुए तो हम इस प्रॉपरली हम इस नंबर को ही बंद कर देंगे। क्योंकि देखो, जो हमें ऑलरेडी ज्ञान मिल रहा है वो ज्ञान हमारा सिर्फ इतना ही है, हमें ज्ञान मिलता रहे, हम जो भी हमारा प्रश्न है, क्योंकि अगर कोई भी प्रश्न पूछता है तो वो एक बंदे का प्रश्न नहीं होता, वो सभी का प्रश्न होता है और उसमें से हमें कुछ ना कुछ ऐसा मिल ही जाता है जो हमारे फायदे का हो या हमें कुछ ऐसा दिक्कत आ रही है हमारा भी उससे सॉल्व हो जाए। तो अगर अगर ये चीज़ें नहीं होती हैं तो हम परमानेंटली उस नंबर को बंद कर देंगे, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। हम अगले दस दिन तक ये चीज़ देखेंगे, अगर ऐसे ही हमें मैसेजेस मिलते रहे, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, नमस्ते, देवो नमा, ये चीज़ें मतलब ये कोई फ़ायदा ही नहीं है। हम कह रहे हैं आपको ये रोज़ का ये आपको करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इन चीज़ों से कुछ भी नहीं होने वाला। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप ये चीज़ें बंद कर दें। और अगर ये चीज़ें रेगुलर रहती हैं तो हमें ये नंबर ही बिल्कुल चेंज कर दिया जाएगा और हम बिल्कुल नया नंबर फिर कोई अपने प्रश्न भी नहीं पूछ पाएगा, तो इन इस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं रह जाएगा। फिर आप जो भी आपके पास वीडियो आएगी आप सुन सकते हो, तो आप ये मत किया कीजिए। जो भी लोग कर रहे हैं, मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूँ।
मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूँ, जो लोग ये कर रहे हैं, हो सकता है उनको ये चीज़ें पता ना हो, Baba Ji कुछ खाते नहीं हैं, Baba Ji जो भी हैं अपने आनंद में रहते हैं, मौन रहते हैं, वो तो बस बोल रहे हैं हमारे लिए। आ, मैं तो समझता हूँ इतनी ही बहुत बड़ी बात है। तो रेगुलर, क्योंकि इतना टाइम अगर हमारा इस चीज़ में ही वेस्ट हो जाएगा, देखो हम तो उनके पास है नहीं, अब उनका टाइम ही सारा वेस्ट हो जाएगा डिलीट करने में, डिलीट करने में। और उन्होंने ये मेरे को पर्सनली बोला है कि इस चीज़ से मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तीन तीन सौ मैसेज अगर आपके पास रोज़ व्हाट्सएप पे आ जाएगा और आपको उनका कोई अर्थ भी नहीं है, तो आप उसको, आपको भी पता है अगर आपको ही कोई ग्रुप में ऐड कर ले तो आपको कितनी परेशानी होती है। अगर हमें एक ग्रुप में कोई ऐड कर ले ना व्हाट्सएप पे, तो हमें रोज़ मैसेज आ रहे हैं तो हम परेशान हो जाते हैं। और किसी व्यक्ति को तीन तीन सौ मैसेज अलग अलग बंदे से आ रहे हैं तो आप समझ सकते हो। दूसरी बात ये है कि हाँ, अगर किसी ने कोई प्रश्न पूछ लिया और अगर उसका प्रश्न सही है और उसका जवाब Baba Ji दे देंगे, आप उनको बार बार मत कहिए कि Baba Ji मेरा प्रश्न ही नहीं आया, आपने मेरा प्रश्न का रिप्लाई नहीं किया, शाम होगी रिप्लाई नहीं किया, कल किया था। इन चीज़ों का कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि उन उनके पास जितना समय है वो जो प्रश्न पढ़ते हैं उस प्रश्न ठीक लगता है तो उस प्रश्न का वो रिप्लाई कर देते हैं। अब ऐसे नहीं है कि हमारे पास बहुत से लोग हैं और हम उनको पढ़ रहे हैं और वो पढ़ के हम जी ये समझ रहे हैं, और हर बंदे का प्रश्न अगर किसी का हल करने वाला होगा तो उसका हल किया जाएगा। और ये भी तो है ना कि वो अकेले ही आप उनको भेज रहे हो और वो पढ़ रहे हैं और वो रिप्लाई कर रहे हैं। तभी ये जिनके रह गए हैं उनका भी यही कारण है कि वो बार बार मैसेज ना करें, क्योंकि इतने मैसेज फालतू के आ रहे हैं कि वो आपके मैसेज नीचे चले जाते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप रोज रोज व्हाट्सएप पे Baba Ji को इस तरह के मैसेज ना करें, कोई भी मैसेज ना करें। प्रश्न है तो करें, अगर प्रश्न नहीं है तो मत करें। धन्यवाद।